नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Yadav Rewan study channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। तीन बज चुके हैं और मैं लेकर आया हूं आपके लिए मैथ का मॉक टेस्ट। ठीक है, तो शुरू करते हैं पहले सवाल से। लिखा है कि ए अकेला एक कार्य बीस दिनों में कर सकता है और बी अकेला तीस दिनों में। यदि वे दोनों एक साथ काम शुरू करें तो आधा कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो क्या करना है, आप निकाल लो कि भाई ए बीस दिन में, तो ठीक है बीस दिन, और बी है जो वो तीस दिन में पूरा काम करता है। ठीक है, आप कुल काम निकाल लो, बीस और तीस का लासा लेंगे कितना आएगा, साठ। एक कुल काम हो गया आपका कुल। ठीक है, एक एक दिन का दोनों का काम निकाल लेंगे, तो एक दिन का काम निकालेंगे तो एक दिन का काम कितना आएगा भाई, साठ है कुल काम। ए बीस दिन में पूरा खत्म कर देता है तो एक दिन में बीस का भाग दो, साठ में तीन बार। ठीक है, ऐसी तीस दिन में पूरा तो एक दिन में दो। ठीक, दोनों मिलकर काम करें तो एक दिन में पांच काम हो जाते हैं। मतलब एक खेत है कि पांच खेत काट लिए जाते हैं एक दिन में ए और बी के द्वारा। लेकिन होता क्या है, वो बोलता है कि आधा कार्य कितने दिनों में समाप्त होगा। भाई पूरा काम है साठ, आधा मतलब आधा, भाई कर दो आधा, दो से काटो कितनी बार कटा, तीस बार, तो तीस खेत हैं। अब ए है आपका काम, आधा काम था ना, कुल काम साठ था तो आधा तीस हो गया। तीस खेत काटने हैं और रोज पांच खेत काटे जाते हैं, तो समय पूछा, समय समय बराबर होता है कुल काम कितना है तीस बटे एक दिन का काम कितना है पाँच, दो भाग कितना आया छः दिन। उत्तर कौन से ऑप्शन में है, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलो अगले सवाल की ओर चलते हैं। अच्छा, कल का एक होमवर्क रह गया होगा, ठीक है, आ, कोई दिक्कत नहीं, कल कर लेते हैं कल होमवर्क, आज कोई होमवर्क नहीं दूंगा, कल का जो प्रश्न होगा वो अगले दिन होमवर्क हो जाएगा। ठीक है, चलो क्या बोलता है कि एक फैक्ट्री में सौ कामगारों की औसत आयु छत्तीस दशमलव पाँच है। ठीक है, उनमें पुरुषों की औसत आयु पैंतालीस और स्त्रियों की अट्ठाईस है। ठीक है, एक तरफ पुरुष हो गए तो मैन, एक तरफ औरतें हो गई तो वुमेन। ठीक है, अब पुरुष की औसत आयु कितनी है पैंतालीस, ठीक, औरतों की कितनी है अट्ठाईस, कोई दिक्कत। अब क्या है, कुल मिला के औसत आयु कितनी है छत्तीस दशमलव पाँच है ना। अब देखो इनको घटाओ, इनको घटाएंगे तो भाई अट्ठाईस और आठ समथिंग अराउंड आठ दशमलव पाँच बचेगा, बचेगा कि नहीं बचेगा, थोड़ा छोटा कर लो, आठ दशमलव पाँच बचेगा। और इसमें से इसको घटाओगे कितना बचेगा, आ, इसका भी साढ़े आठ बचेगा, बचेगा, बिल्कुल सही। अब इनका बना लो अनुपात, अनुपात बनाएंगे तो आठ दशमलव पाँच एकम आठ दशमलव पाँच, ऐसे एक अनुपात एक बना, ये बन गया। ठीक है, अब देखो इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, दो रेशियो, दो रेशियो बराबर कुल व्यक्ति कितने हैं सौ। भाई पुरुष और स्त्री को मिला देंगे तो कुल कामगार हो गए, तो कुल कामगार कितने हैं दो रेशियो, और हैं कितने सौ, तो दो रेशियो बराबर सौ, तो एक रेशियो बराबर आ गया आपका कितना, दो से कट जाएगा एक, पचास बार, तो पचास रेशियो आ गया, एक रेशियो बराबर पचास। अब क्या पूछा है, कार्यरत स्त्रियों की संख्या, ये संख्या है स्त्रियों की और ये संख्या है पुरुषों की। क्या पूछा, स्त्रियों की संख्या तो कितनी है एक रेशियो, और एक रेशियो का मान कितनी है पचास, तो स्त्री कितनी निकल के आ गई स्त्रियां निकल के आएंगी आपकी पचास। बस उत्तर हो गया, कहाँ है? सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलो अगला प्रश्न ये रहा। अगला प्रश्न कहता है एक वृत्त की जीवा, तो पहले तो वृत्त ही बना लो, ये हो गया, ऐसा कोई वृत्त होगा, ठीक है। जीवा, जीवा ऐसी होती है, ठीक, कितनी लंबी है? आठ सेंटीमीटर, पूरी है आठ सेंटीमीटर पूरी जीवा, यहाँ से यहाँ तक पूरी आठ सेंटीमीटर, ठीक है। उसके केंद्र तथा जीवा की लंबवत दूरी, यहाँ कहीं केंद्र होगा, केंद्र से जीवा तक लंबवत दूरी ए कितनी दी? तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तदनुसार उस वृत्त की त्रिज्या कितनी है? त्रिज्या क्या होती है? केंद्र से परिधि तक की दूरी क्या कहलाती है? त्रिज्या। तो हम इसको का ड्रॉ करेंगे इस तरह का, ऐसा कुछ होगा, होगा कि नहीं? ये त्रिज्या ही तो है। अब बिंदु मान लो ए हो गया, ओ हो गया, ए बी मान लो कोई जीवा हो गई, ठीक है, यहाँ कोई बिंदु सी मान लो, ठीक है। अब देखो क्या है, अगर ए बी बराबर आठ है और ये लंबवत है तो ए सी कितना हो जाएगा? आधा, चार, और ए भी चार, ठीक है। तो ए सी चार, ओ सी तीन, ओ ए निकाल ली है। तो देखो पाइथागोरस प्रमेय लग गई, क्योंकि ये नब्बे अंश का कोण बना रहा है, तो ये कौन सा त्रिभुज हो गया? समकोण त्रिभुज। अब देखो पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो ओ ए स्क्वायर मतलब कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग, लंब कितना है? ओ सी, तो ओ सी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग, आधार का वर्ग, ठीक है। तो ओ ए का वर्ग बराबर, अब ओ सी कितना है? ओ सी है तीन, है ना तीन, देखो यही तो है, ए ओ है और ए सी है, तो ओ सी है तीन, तो तीन का नौ, ठीक, प्लस ए सी कितनी है? चार, तो चार चौके सोलह, क्योंकि वर्ग करना है ना, तो ओ ए स्क्वायर बराबर सोलह नौ पच्चीस, तो ओ ए बराबर कितना आया? अंडर रूट पच्चीस, पच्चीस किसका वर्ग होता है? पाँच का, तो त्रिज्या कितनी आ गई? पाँच, क्योंकि ओ ए क्या है? त्रिज्या, तो पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या होगी। कौन सी ऑप्शन में है? कौन सी ऑप्शन में है? बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। हो गया। चलो अगला प्रश्न लगाते हैं। अगला प्रश्न कहता है, ये रहा अगला प्रश्न, थोड़ा सा ट्रिकी है, लगाएंगे कि एक पेड़ आंधी में टूट गया, ठीक है, उस पेड़ का शीर्ष भूतल से तीस अंश के कोण पर टिका है, उसकी दूरी उसकी जड़ से तीस मीटर दूर है। मान लो ऐसा कोई पेड़ था, यहां से टूटा, यहां से, ठीक, टूट गया यहां से और टिक गया ऐसे, ठीक है, ये कोई पेड़ था, ठीक, तो टिक गया तो ऐसा कुछ हो गया, ठीक है। अब वो बोलता है कि जहां जाके टिका है तो जड़ से उसकी दूरी कितनी है? तीस मीटर, तो ये कितनी हो गई? तीस मीटर, ठीक। अब क्या है, कोण कितने का बन रहा? तीस का। मान लो ये पूरी ऊंचाई कितनी है? एच, कैपिटल एच है। अब क्या चाहिए आपको? बिंदु मान लो, आप बिंदु मानेंगे तो क्या होगा, देखो ए हो गया ए, ए बी और ए सी मान लिया। अब क्या करेंगे, पहले तो आपको इतना भाग चाहिए, इतना आ जाएगा, फिर हम क्या करेंगे, इतना निकाल लेंगे, दोनों को जोड़ देंगे तो उत्तर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्या करना है, ए दिया और ए निकालना है, तो ए लंब है और ए आधार है, मतलब सी बी सी आपका क्या है आधार, और ए बी आपका लंब है। तो लंब और आधार किस में होता है, टेन में, तो टेन तीस ले लो पहले, तो टेन तीस बराबर लंब, लंब कितना है ए बी, बटे आधार कितना है? बी सी, ठीक। तो टेन तीस का मान रख दो एक बटे रूट तीन और ए बी का मान रख दो कितना है भाई, ए बी तो निकालना ही है, और बी सी का मान रख दो तीस है, है कि नहीं? कैंची गुणा कर लो, ए बी का मान आ जाएगा, ए बी बराबर आप निकाल सकते कितना आएगा तीस बटे रूट तीन। इसका कर दो क्या परिमीकरण रूट तीन से, क्योंकि करनी कभी भी बटे में नहीं होती, तो ए बी बराबर निकल के आएगा तीस रूट तीन और बटे में तीन, क्योंकि रूट तीन का रूट तीन से गुणा होगा तो तीन आएगा, तीन धम तीस, तो ए बी बराबर आपका आ गया दस रूट तीन, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक। अब देखो क्या करना है, अब ए तो आ गया, अब आपको ए चाहिए, तो एक चीज बताओ, जब आंधी से यहाँ से टूटा है तो ए जो हिस्सा है वो जाके यहाँ टिक गया, तो भाई ए हिस्सा, ए वाला हिस्सा और ए वाला हिस्सा दोनों बराबर होंगे, तो आप ए निकाल लो, ए अपने आप आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बिंदु ए है, अब क्या चाहिए आपको, आपको चाहिए ए सी, मतलब आधार और कर्ण निकाल लो। तो भाई आधार और कर्ण किसमें होता है, कॉस में, तो कॉस तीस ले लो, कॉस तीस बराबर होता है आधार कितना है बी सी और कर्ण कितना है ए सी, मान रख दो कॉस तीस का मान होता है रूट तीन बटे दो, होता है कि नहीं, ठीक है। बी सी का मान कितना है तीस, ए सी का मान तो आपको निकालना ही है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो ए सी बराबर आएगा तीस दूनी साठ और बटे में रूट तीन आएगा कि नहीं। अब रूट तीन का कर दो क्या परिमीकरण, ठीक है, कर देंगे तो आएगा ए सी बराबर साठ रूट तीन और बटे तीन, तीन से कट गया ये बीस बार, तो ए सी बराबर कितना आया बीस रूट तीन। अब ए सी बराबर बीस रूट तीन और ए बी बराबर दस रूट तीन, तो पूरे पेड़ की ऊंचाई इन दोनों को जोड़ देंगे, इसको जोड़ना है और इसको जोड़ना है, तो बीस और दस कितना हो गया तीस, रूट तीन और था तो कितना हो गया तीस रूट तीन, ये हो गया, बस आसानी से हो गया। चलो अगला प्रश्न ये रहा, क्या बोलता है कि यदि कोई धनराशि 25 वर्षों में तिगुनी हो जाती है, मतलब पहले सौ रुपए थे फिर कितने हो गए तीन सौ, कितना ब्याज मिला दो सौ रुपये ब्याज मिला, उसके लिए साधारण ब्याज की दर क्या चाहिए? तो भैया दर चाहिए, तो जब दर का मान चाहिए तो आप अगर मूलधन सौ है तो ब्याज में आप दर से, समय से भाग दे दो, कितने हैं समय पच्चीस, दो भाग कितना आएगा आठ बार, तो आठ परसेंट क्या हो जाएगी दर, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसे अगर समय निकालना होता तो दर से भाग देती, समय आ जाता, ठीक। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। अगला प्रश्न कहता है कि साइन टू ए बराबर एक बटे दो, ये दिया है ना, तो भाई साइन टू ए, अब एक बटे दो साइन के कोण में कितने का मान होता है, तो साइन तीस का मान होता है एक बटे दो, साइन से साइन कट गया, टू ए बराबर आया तीस डिग्री, तो ए बराबर पंद्रह डिग्री, भाई दो से कट जाएंगे पंद्रह बार, है कि नहीं, तो ए बराबर पंद्रह डिग्री आ गया। अब क्या चाहिए, कॉस पचहत्तर माइनस ए, तो कॉस पचहत्तर डिग्री माइनस ए, ए का मान रख दो, कॉस पचहत्तर डिग्री माइनस ए का मान है पंद्रह डिग्री, भाई पचहत्तर में से पंद्रह जाएंगे तो कॉस कितना बचेगा साठ, कॉस साठ का मान होता है एक बटे दो। आपको मान आनी चाहिए, मान आएंगे तो आप उत्तर निकाल सकते हो, ठीक है, आसानी से उत्तर आ गया एक बटे दो। चलो अगला प्रश्न ये रहा, बोलता है नगण्य मोटाई वाली धातु की पाइप, पाइप इस साइड एस टाइप का होगा, ऐसा होगा पाइप, ऐसा होगा पाइप कि नहीं। अब वो बोलता है उसकी लंबाई कितनी है, नब्बे सेंटीमीटर, ठीक है, और ये होती है त्रिज्या, ये कितनी है, इक्कीस सेंटीमीटर, ठीक है। पाइप का बाह्य वक्र पृष्ठ बताओ, तो वक्र पृष्ठ बराबर होता है दो गुणा पाई गुणा आर गुणा एच, तो दो गुणा पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान इक्कीस सेंटीमीटर दिया है, और एच हो गई लंबाई तो कितना? नब्बे, सात से तीन बार सात तीन इक्कीस, आप कर लो गुणा, बाईस दूनी चवालीस और चवालीस थी एक सौ बत्तीस और गुणा नब्बे, जब गुणा करेंगे तो इसका आएगा जीरो, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस, एक अट्ठाईस और नौ एकम नौ दो ग्यारह वर्ग सेंटीमीटर। कौन से ऑप्शन में है, कौन से ऑप्शन में है, पहले ऑप्शन में, ये पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला प्रश्न ये रहा, बोलता है कि एक गांव की वर्तमान जनसंख्या सड़सठ हजार छह सौ है, यदि चार परसेंट वार्षिक की दर से बढ़ती रही, ठीक है, गांव की जनसंख्या दो वर्ष पूर्व कितनी थी, मान लो दो वर्ष पूर्व कोई जनसंख्या थी एक्स, अब क्या हुआ, पहले साल चार परसेंट की वृद्धि हुई तो कितना, एक सौ चार परसेंट हो गई, ठीक। फिर दूसरा साल आया और फिर चार परसेंट बढ़ गई तो कितनी हो गई, एक सौ चार बटे सौ। इन दो सालों में बढ़कर कितनी हो गई, सड़सठ हजार छह सौ, ठीक है ना। अब क्या करना है, इसको छब्बीस से काटो, छब्बीस चौके एक सौ चार और छब्बीस का ये वर्ग होता है छह सौ छिहत्तर और दो जीरो और, अब फिर काटो छब्बीस चौके एक सौ चार और छब्बीस एकम छब्बीस और दो जीरो, ठीक है। चार से कट जाएंगे पच्चीस बार, क्योंकि पच्चीस चौके सौ, ए चार से इसको काट दो, कितना आएगा, एक्स बटे पच्चीस सौ और बराबर में पच्चीस है ही, बटे करके क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आएगा, एक्स बराबर पच्चीस पच्चीस कितना होता, छः सौ पच्चीस और दो जीरो और, तो एक्स का मान बासठ हज़ार पाँच सौ, एक्स क्या मानी थी, दो वर्ष पूर्व की जनसंख्या, तो बस ए ऑप्शन में आपका उत्तर आ गया, ठीक है। चलो अगला प्रश्न, अगला प्रश्न बहुत ही आसान, बोलता है कि टेन ए और कॉस साठ, तो ठीक है टेन ए आप जैसा का तैसा रख दो, कॉस साठ का मान होता है एक बटे दो बराबर रूट तीन बटे दो, ए दिया रखा है, ठीक है, तो दो से दो कट गए, टेन ए बराबर आया रूट तीन, तो भाई टेन ए बराबर जब रूट तीन है तो रूट तीन होता टेन साठ का मान, तो टेन से टेन कट गया, ए बराबर आ गया साठ, आ गया कि नहीं। अब किसका मान चाहिए, टेन ए माइनस पंद्रह डिग्री का, तो ए का मान कितना है साठ, तो साठ में से कितने चले गए पंद्रह, कितने बचे पैंतालीस, तो टेन पैंतालीस का मान होता है एक, आपको पता होगा, तो बी ऑप्शन आपका सही हो गया, ठीक है उत्तर। चलो अगला प्रश्न, अगला और आखिरी, बोलता है कि दो बटे तीन और चार बटे नौ और पाँच बटे छः, इसका क्या चाहिए, लाशा। जब भी भिन्न का लासा चाहिए तो भिन्न का जो अंश है उसका निकालते हैं लासा, और जो हर होता है उसका निकालते हैं क्या, माशा।
तो दो चार पाँच का जब क्या लेंगे लासा तो आएगा आपका बीस। लेके देख लो भाई, पाँच चौके बीस, दो का भी भाग जाता है बीस में, चार का भी, पाँच का भी, सबका भाग जाता है बीस में, तो लासा हो गया बीस। अब तीन नौ छः का चाहिए मासा, तो ऐसी संख्या ढूंढो जिसका भाग तीन में भी जाए, नौ में भी जाए, छः में भी जाए, तो एक संख्या है तीन, तो ये क्या होगा, ये होगा आपका लासा बीस बटे तीन। कहाँ है, बी ऑप्शन में हो गया। बस इतनी सी तो बात थी, खत्म हो गया। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टाटा, एंजॉय कीजिए।